डियर स्टूडेंट्स, आज हम लास्ट नॉन कॉर्डेट फाइलम की बात करने जा रहे हैं, that is PHYLUM ECHINODERMATA। और आपको पता है कि हम केवल एनसीईआरटी की बात कर रहे हैं, एनसीईआरटी से ज्यादा डिटेल में हम नहीं जा रहे हैं, जहां पर जरूरत है उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं, अदरवाइज हम एनसीईआरटी को फॉलो कर रहे हैं, स्ट्रिक्टली उसको फॉलो कर रहे हैं। तो एकाइनोडर्मेटा, एकाइनोडर्मेटा वर्ड का मतलब होता है कि स्पाइनी बॉडीड एनिमल्स। देखिए, जब भी हम कोई फाइलम करते हैं तो सबसे पहले हम कोशिश करते हैं कि उसका जो नाम है उसके, उसको डिफाइन करें। तो स्पाइनी बॉडीड एनिमल्स मतलब ऐसे एनिमल्स जिनकी बॉडी स्पाइन, स्पाइनी होती है, उन्हें कहते हैं एकाइनोडर्मेट्स। और ये सारे एनिमल इंक्लूड किए जाते हैं PHYLUM ECHINODERMATA में। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज जो PHYLUM ECHINODERMATA के बारे में है, they have an endoskeleton. देखिए, अभी तक हमने बताया कि जो अर्थ्रोपोड्स हैं उनमें एक्सोस्केलेटन होता है, यहां पे होता है एंडोस्केलेटन। जैसे हमारे भी एंडोस्केलेटन होता है, बोन्स का बना होता है। They have an endoskeleton. Endo मतलब अंदर और स्केलेटन मतलब स्केलेटन। किसका बना होता है? Of calcareous ossicles. देखिए, कोई भी फाइलम आप पढ़ते हैं तो उसमें कोई ना कोई यूनिक कैरेक्टरिस्टिक आती है। जैसे पहली कैरेक्टरिस्टिक इस फाइलम की आ गई कि इनकी बॉडी स्पाइनी होगी। दूसरी, इनमें जो स्केलेटन होगा वो एंडोस्केलेटन होगा, और वो किस चीज का बना होगा? वो ऑसिकल्स का बना होता है। जैसे हमारा जो एंडोस्केलेटन है वो बोन्स का बना होता है, इनका जो एंडोस्केलेटन है वो ऑसिकल्स का बना होता है। इसलिए इनका जो नाम है वो क्या है? एकाइनोडर्मेटा है। और मैंने आपको जब हम बात कर रहे थे कॉम्ब जेलीज की, टीनोफोरा फाइलम की, तो मैंने वहां पे एक बात की थी कि हम दो फाइलम ऐसे करेंगे जो एक्सक्लूसिवली मेरीन है। तो यहां पर जो अगली कैरेक्टरिस्टिक है कि these are exclusively marine, मतलब क्या है कि केवल आपको कहां पे मिलेंगे? सॉल्टी वाटर में मिलेंगे, सी वाटर में मिलेंगे, फ्रेश वाटर में नहीं मिलेंगे। This is important. और कई बार ये क्वेश्चन कंपिटिटिव में आ भी चुका है कि उस फाइलम का नाम बताइए जिसके सारे के सारे मेंबर जो होते हैं वो मेरीन होते हैं, एक भी मेंबर ऐसा नहीं है जो फ्रेश वाटर में ऑब्जर्व किया गया है या वहां पर मिला है।
अब लेवल ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर ऑर्गन सिस्टम है। अब आपको पता है कि जब हम organ system level of organisation में पहुँच चुके हैं तो काफी फाइलम हमारे पास ऐसे आगे जिनका जो लेवल ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है वो कौन सा है, ऑर्गन सिस्टम लेवल है। तो ये भी एक, अ, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब आपको पता है कि जब भी हम, अ, किसी फाइलम को डिस्कस करते हैं तो हम कुछ कॉमन पॉइंट्स लेते हैं। जैसे हम बात ले रहे हैं कि उसका हैबिटेट किस तरह का है, उसका स्केलेटन किस तरह का है, उसमें बॉडी ऑर्गेनाइजेशन का क्या लेवल है। उसके बाद हम बात करते हैं कि उसकी सिमेट्री क्या है। तो अगर यहाँ सिमेट्री की बात करें तो सिमेट्री में भी यहाँ पर एक यूनिक पॉइंट आएगा कि बॉडी की सिमेट्री कैसी है। This is also very important in case of echinodermates. अब इनकी सिमेट्री की अगर हम बात करें तो एडल्ट, जो एडल्ट एकाइनोडर्मेट होता है वो रेडियली सिमेट्रिकल होता है। मतलब एडल्ट को अगर आप सेंट्रल एक्सिस के थ्रू किसी भी, अ, प्लेन से काटे तो वो इक्वल हाफ्स में डिवाइड हो जाएगा। तो एडल्ट कैसा होता है, वो रेडियली सिमेट्रिकल होता है। लेकिन अगर हम इसके लार्वा की बात करें, अगर जो भी इसके लार्वे होंगे तो लार्वी कैसे होंगे, सिंगुलर लार्वा होता है और प्लूरल लार्वी होता है, और वो कैसे होते हैं, बाइलेटरल सिमेट्रिकल। देखिए आपको पता है कि अभी तक हम जो बात कर रहे थे हम सिमेट्री में केवल एक ही ले रहे थे। अ, सभी फाइलम में ऐसा था कि अगर मान लीजिए कोई बाइलेटरल है तो केवल बाइलेटरल सिमेट्री थी, ऐसा नहीं था कि एडल्ट में कोई और सिमेट्री और लार्वा में कोई और सिमेट्री। इस फाइलम के केस में ऐसा है कि एडल्ट का जो सिमेट्री होगा वो कुछ और होगा और लार्वे की सिमेट्री कुछ और होगी। एडल्ट की सिमेट्री जो होगी वो रेडियल होगी और लार्वे की सिमेट्री कैसी होगी, वो बाइलेटरल होगी। अब इसके बाद हम बात करते हैं कि जर्म लेयर्स। आपको पता है कि जर्म लेयर्स भी जब तक हम ये फाइलम या क्लासेस पढ़ते रहेंगे तो हम जर्म लेयर्स की बात भी जरूर करेंगे। और जर्म लेयर्स की अगर हम बात करें, जर्मिनल लेयर्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कंडीशन है ट्रिप्लोब्लास्टिक। अब मैं ज्यादा आपको इस पॉइंट को एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि ट्रिप्लोब्लास्टिक और डिप्लोब्लास्टिक हम इतनी बार कर चुके हैं कि अब आपको क्लियर हो चुका होगा। तो जर्म लेयर्स कैसी है, इसमें कौन सी कंडीशन है, triploblastic having ectoderm, endoderm and well developed mesoderm. अब इसके बाद हम एक और कॉमन पॉइंट की बात करते हैं, वो है सिलोम। तो these are coelomates. Coelomates का मतलब होता है they have true coelom. तो यहाँ पे ट्रू सिलोम होता है, इसलिए इनको क्या बोलते हैं, सिलोमेट्स बोलते हैं। तो अगर किसी में स्यूडोसिलोम हो तो उनको स्यूडोसिलोमेट्स बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे जो सिलोम होगा that is lined by meso, mesodermis, that's why it is called as true coelom. अब हम बात करते हैं सिस्टम्स की। जैसे हमने बात की कि organ system level of organisation है, तो इसका डाइजेस्टिव सिस्टम भी बड़ा यूनिक है। क्यों इसका डाइजेस्टिव सिस्टम बड़ा यूनिक है? इसका डाइजेस्टिव सिस्टम एक तो कैसा है, कंप्लीट है।
अब कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम का मतलब हुआ कि उसमें दो ओपनिंग होगी, एक होगी माउथ और एक होगी एनस। जैसे अगर हम प्लेटी हेलमिन्थीस की बात करें तो वहां पे इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होता था, लेकिन यहां पे जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो कैसा है, कंप्लीट है। पर इसका जो माउथ होता है, this is very important, it is on lower side. ये कौन सी साइड होता है? Lower side. और इस लोअर साइड को हम एक और नाम से जानते हैं कि माउथ इसमें वेंट्रल होता है, मतलब माउथ किधर को होता है? लोअर साइड को। और एनस कौन कहां को होता है? Anus on the upper side, anus upper side की ओर होता है। अब जब हम अपर साइड की बात करते हैं तो अपर साइड को एक और नाम से जाना जाता है, उसको बोला जाता है डोर्सल साइड। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि माउथ इसमें वेंट्रल होता है और एनस इसमें डोर्सल होता है। मतलब क्या है कि अगर आप उसको एक साइड से रखेंगे तो या तो आपको उसका एनस नजर आएगा या माउथ नजर आएगा। जब आप उसको पलटेंगे तो दूसरी ओपनिंग नजर आएगी, that may be mouth और it may be anus, depending upon the side whether it is lower side or upper side. If it is lower side there will be mouth and if it is upper side then it will be anus. तो ये भी इंपॉर्टेंट है। और जो सबसे यूनिक फीचर इस फाइलम का है वो मैं अब आपको बताने जा रहा हूं। जैसे पोरीफेरा में अगर आप बात करें तो कैनाल सिस्टम होता है, निडेरिया की अगर हम बात करें तो वहां पे नीडोब्लास्ट होते हैं। इसी तरह से हर फाइलम में कोई ना कोई यूनिक कैरेक्टरिस्टिक होता है और यहाँ जो यूनिक कैरेक्टरिस्टिक है, फीचर है that is water vascular system. अब ये जो वाटर वास्कुलर सिस्टम होता है ये बाकी किसी और फाइलम में ऑब्जर्व नहीं किया गया है, तो ये आप पहली बार पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे कौन सा होता है? वाटर वास्कुलर सिस्टम। तो it is the most distinctive feature of the echinoderms that they have water vascular system. और देखिए जो वाटर वास्कुलर सिस्टम है ये किसमें मदद करता है? वाटर वास्कुलर सिस्टम मदद करता है लोकोमोशन में। लोकोमोशन का मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाने में, तो एक काम इसका लोकोमोशन हो गया। दूसरा फूड कैप्चर करने में, तो ये कैप्चर का काम भी किसका है? वाटर वास्कुलर का। और इसके अलावा ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड भी इसी सिस्टम के थ्रू होगा, ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड। तो देखिए पहला हमने किया कि जो वाटर वास्कुलर सिस्टम है it is the most distinctive feature of this phylum Echinodermata, और you can say echinodermates have water vascular system for locomotion, capture and transport of food as well as respiration. Respiration is also performed by this water vascular system. तो ये हमारे पास एक ऐसा सिस्टम आ गया, देखिए जो मल्टीटास्क कर रहा है, मल्टी फंक्शनल कर रहा है, एक से ज्यादा काम कर रहा है, लोकोमोशन में मदद कर रहा है, फूड को कैप्चर करने में मदद कर रहा है, फूड को ट्रांसपोर्ट करने में मदद कर रहा है और इवन उसके गैसेस एक्सचेंज में भी मदद, मदद कर रहा है। अब जो एक और मैं पॉइंट आपको बताने जा रहा हूं, ये भी काफी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा चुका है कि here excretory system is absent. देखिए ये कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी कई बार आ, आ चुका है कि किस फाइलम में एक्सक्रीटरी सिस्टम एब्सेंट होता है। तो जब एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात आए तो आपने नेफ्रिडिया पढ़ी, एक्सक्रीटरी ट्यूब पढ़ी, इसके अलावा आपने फ्लेम सेल्स पढ़ी, किडनी पढ़ी, तो इस तरह से अलग-अलग पढ़े, पर यहां पर एक्सक्रीटरी सिस्टम है ही नहीं, वो एब्सेंट है। अब हम बात करते हैं जो लास्ट पॉइंट होता है वो होता है रिप्रोडक्शन। तो यहां पे जो सेक्सेस हैं they are separate, sexes are separate, मतलब यूनिसेक्सुअल कंडीशन है, मेल और फीमेल कैसे होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, और रिप्रोडक्शन जो होती है वो सेक्सुअल होती है। इसके अलावा जब हम बात करते हैं फर्टिलाइजेशन की तो वो एक्सटर्नल है। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन का मतलब है वो एक्सटर्नल मीडियम में होगी, बॉडी के अंदर नहीं होगी, और एक्सटर्नल मीडियम यूजुअली क्या होता है, वाटर होता है। तो फर्टिलाइजेशन कैसी है, एक्सटर्नल है, it is usually external and development is indirect. Development कैसी होगी, इनडायरेक्ट। क्या मतलब हुआ इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का, ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब होता है कि लार्वल स्टेज के थ्रू जाएगी, जैसे एडल्ट से पहले लार्वल स्टेज आएगी तो ये, और यहाँ पे जो लार्वा होता है वो कैसा होता है, वो फ्री स्विमिंग लार्वा होता है। तो हालांकि मैं अलग से वीडियो में बात करूंगा, लेकिन वो सिलेबस नहीं, वो मैं बात करूंगा। जैसे नीट की जब हम बात करेंगे तो वहां पे हम हर एक, अ, फाइलम के कौन सा लार्वा आता है उसको डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पे केवल हम ये पॉइंट कर रहे हैं कि, अ, कौन-कौन सी कंडीशंस होती है और क्या-क्या किसी फाइलम में होता है, उसकी डिटेल की हम डिस्कशन नहीं कर रहे हैं। तो अब आ जाते हैं एग्जाम्पल पर। जैसा कि अब आप, अ, इसमें, अ, एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स देखेंगे, और मैं केवल एनसीईआरटी के एग्जाम्पल आपको दे रहा हूं इस, अ, अ, फाइलम के एग्जाम्पल्स में। सबसे पहले बात करें तो देखिए अभी आपकी स्क्रीन पर है एस्टीरियास। एस्टीरियास को सी स्टार या स्टार फिश कहा जाता है। अब याद कीजिए, कटल फिश एक ट्रू फिश नहीं है। तो इसी तरह से ट्रा-, स्टार फिश की जब हम बात करेंगे तो स्टार फिश भी एक ट्रू फिश नहीं है। सिल्वर फिश की बात करेंगे तो वो भी एक ट्रू फिश नहीं है। तो एस्टीरियास को क्या बोला जाता है, स्टार फिश बोला जाता है, और ये एक एकाइनोडर्मेट है। अभी मैंने आपको स्क्रीन पे दिखाया जो कि हमारे पास एनसीईआरटी की पिक्चर है। अब इसके अलावा दूसरा एकाइनस।
एकाइनस क्या होता है? एकाइनस, एकाइनस को बोला जाता है सी अर्चिन, जो इसका कॉमन नाम है that is sea urchin. तो सी अर्चिन भी आपकी स्क्रीन पर है और आप देख सकते हैं कि किस तरह का सी अर्चिन होता है। अब इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वो है एंटीडॉन। एंटीडॉन, एंटीडॉन इसको क्या बोला जाता है? एंटीडॉन को देखिए सी लिली बोला जाता है। आपने पढ़ा सी हेयर पढ़ा, सी हेयर किसी और फाइलम में आ रहा है और सी लिली किसी और फाइलम में आ रहा है। और आप देख भी सकते हैं कि एंटीडॉन जो है वो किस तरह से दिखाई देता है। इसके अलावा कुकुमेरिया, कुकुमेरिया इसको सी कुकुम्बर बोला जाता है। तो आप देख लीजिए कि सु-, सी कुकुम्बर किस तरह की दिखाई देती है, तो it is a Cucumaria. और जो लास्ट हमारे पास एग्जाम्पल है it is Ophiura. Ophiura, Ophiura की अगर हम बात करें तो ऑफियूरा का जो कॉमन नाम है वो है ब्रिटल स्टार, और इसमें भी मैं आपको एक एनसीईआरटी की पिक्चर दिखा रहा हूं। तो ये आगे एकाइनोडर्मेटा। लास्टली मैं इस फाइलम को समराइज कर रहा हूं, रिपीट कर रहा हूं कि PHYLUM ECHINODERMATA का मतलब है स्पाइनी बॉडीड एनिमल्स, और इनमें कैलकेरियस ऑसिकल्स का बना हुआ एंडोस्केलेटन होता है। And this is exclusively marine phylum having organ system level of organization. The adults are radially symmetrical while larvae are bilaterally symmetrical. They have triploblastic condition and they are coelomates. The digestive system is complete with mouth on the ventral or lower side and anus on the upper or the dorsal side. The most distinctive feature of these echinodermata is the presence of water vascular system, which helps in locomotion, capture and transport of food as well as in respiration. And in case of echinodermates, one system is absent and this system is called as excretory system. There is no excretory system in case of phylum Echinodermata. Sexes are separate and the reproduction is sexual. Fertilization takes place in the external medium while the development is indirect. It occurs through free swimming larvae. Sea star, or you can say starfish, sea urchin, sea lily, sea cucumber or brittle stars are the example of they the echinodermates. तो अब हम नेक्स्ट जो फाइलम करने जा रहे हैं that will be phylum Hemichordata. उसके बाद हम बात करेंगे कॉर्डेटा की। तो जब, जब हम कॉर्डेटा की बात करेंगे तो उसकी हम क्लासेस भी साथ-साथ करेंगे और इसके साथ हमारा जो बायोलॉजिकली, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का टॉपिक है, चैप्टर है, वो कंप्लीट होने वाला है। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे हेमिकॉर्डेट्स की। Thank you very much.